कांग्रेस ने भारत को बर्बाद करने के लिए एक नहीं, पचास कानून बनाए। उन्नीस सौ चौवन में drug and cosmetic act Nehru ji ने बनाया और इस कानून का मुख्य लक्ष्य था नेचुरोपैथी को बर्बाद कर देना, आयुर्वेद को बर्बाद कर देना, जो हमारी भारतीय चिकित्सा पद्धति है उसको खत्म कर देना। तो योग, आयुर्वेद और भारतीय चिकित्सा को बढ़ाने की बजाय, उसको प्रमोट करने की बजाय नेहरू जी ने उन्नीस सौ चौवन में कानून बनाया जिसको कहते हैं ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट, जो ये कहता है कि जो बातें चरक संहिता में लिखी हैं, सुश्रुत संहिता में लिखी हैं, वाग्भट संहिता में लिखी हैं, पतंजलि के योग सूत्र में लिखी हैं, या सारंगधर संहिता में लिखी हैं, या माधवकर संहिता में लिखी हैं, या भाव प्रकाश संहिता में लिखी हैं, उसको भी आप क्लेम नहीं कर सकते, आप पब्लिकली कह नहीं सकते कि हाँ हम इन बीमारियों का इलाज कर सकते हैं। इससे भी पेट नहीं भरा। 1975 में जब इमरजेंसी चल रही थी, पूरा देश जेल के अंदर था, उस समय उन्होंने सेकुलर और सोशलिस्ट वर्ड जोड़ दिया, बिना चर्चा के, बिना किसी के। तो एक तरीके से उन्होंने संविधान के बेसिक स्ट्रक्चर को बदल दिया, प्रियम्बल में डाल दिया सोशलिस्ट और सेकुलर। इसका मतलब ये हुआ कि संविधान का बेसिक स्ट्रक्चर बदल दिया। फिर उसके बाद उन्नीस सौ चौरासी में राजीव गांधी को एक ऐतिहासिक बहुमत मिला, 400 सीट से ज़्यादा मिली। उस समय नारे लगते थे अब की बार 400 पार, अब की बार 400 पार, और 404 सीट मिली। अगले साल उन्नीस सौ पचासी में राजीव गांधी ने सिटीजनशिप एक्ट को बदल दिया और पूरे देश के घुसपैठियों, खासतौर पे जो असम के घुसपैठिए थे, उसका उनको लाभ मिल गया। ये सिटीजनशिप एक्ट कहता है सेक्शन सिक्स से कि जो असम में आ चुके हैं घुसपैठिए 71 तक, ये सब सारे के सारे नेचुरल वे में भारत के नागरिक बन गए। उसका फ़ायदा ये हो रहा है कि जो 71 के बाद में भी आए हैं, पचासी में आए, 90 में आए, 2000 में आए, 2010 में आए, वो भी कह रहे हैं हम 71 के पहले आए थे, क्योंकि कोई बॉर्डर पे पर्ची तो कटती नहीं है, हाँ कब आए हैं, वो तो अवैध रूप से आते हैं। तो घुसपैठियों को निकालने की बजाय, घुसपैठियों के खिलाफ कठोर कानून बनाने की बजाय राजीव गांधी ने उन्नीस सौ पचासी में सेक्शन सिक्स ए जोड़ दिया और ये सेक्शन सिक्स ए कश्मीर की आर्टिकल थर्टी फाइव ए से भी ज़्यादा खतरनाक है। कश्मीर में जितना 370 का दुष्परिणाम हुआ, आर्टिकल थर्टी फाइव ए का दुष्परिणाम हुआ, उससे ज़्यादा खतरनाक है ये धारा सिक्स ए जो असम को बर्बाद करके रखेगी। उसके बाद भी पेट नहीं भरा। अगले साल उन्नीस सौ छियासी में शाहबानो का मामला आया था सुप्रीम कोर्ट का, सुप्रीम कोर्ट का फैसला पलटने के लिए कानून बना दिया और मुस्लिम महिलाओं को जो गुजारा भत्ता मिलना था उसको बंद कर दिया उन्नीस सौ छियासी में। ये काम भी राजीव गांधी ने किया। फिर उसके बाद इस देश में मुगलों के इलीगल काम को लीगलाइज करने के लिए कानून बना उन्नीस सौ इक्यानवे में, वो भी कांग्रेस ने बनाया था। आप जरा सोचिए, यहाँ पे हजारों की संख्या में मंदिर तोड़े गए थे और किसके द्वारा? बाबर के जरिए, हुमायूं के जरिए, औरंगजेब ने तोड़वाया, अकबर ने भी तोड़वाया, गजनी ने तोड़वाया था, गोरी ने तोड़वाया था, अहमद शाह अब्दाली ने तोड़वाया था। हजारों की संख्या में मंदिर तोड़े गए थे। उन मंदिरों को रिस्टोर करने के लिए कानून बनाने की बजाय उन्नीस सौ इक्यानवे में कांग्रेस ने कानून बनाया जिसको प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट कहते हैं, पूजा स्थल कानून कहते हैं, और उसने सारे के सारे मुगलों के इलीगल काम को लीगलाइज कर दिया। पंद्रह सौ अट्ठासी में बाबर ने अयोध्या को तोड़ा, 1670 में औरंगजेब ने मथुरा भगवान कृष्ण की जन्मभूमि को तोड़ा, 1377 में तुगलक ने अटाला देव मंदिर को तोड़ा जो जौनपुर में है, जिसको अटाला मस्जिद कहते हैं। सोलह सौ उनहत्तर में औरंगजेब ने काशी विश्वनाथ जी मंदिर का तोड़ा था। चौदह सौ दस में अलाउद्दीन ने रुद्र महालय मंदिर तोड़ा था। पंद्रह सौ बावन में अहमद शाह अब्दाली ने, जिसके नाम पे अहमदाबाद चल रहा है, उसने भद्रकाली मंदिर को तोड़ा था। इसी तरीके से पश्चिम बंगाल की जो अदीना मस्जिद बनी है वो भी मंदिर तोड़ के बनी है। विदिशा में सोलह सौ अट्ठावन में औरंगजेब ने वीजा मंदिर मंदिर को तोड़ के वीजा मंदिर मस्जिद बनवा दिया। आपका धार में भोजशाला सरस्वती जी के मंदिर को तोड़ के वहाँ पे भी जो है मूर्तियों को तोड़ दिया गया। तो कांग्रेस की ड्यूटी थी कि भाई भारत स्वतंत्र हो गया है तो एक कानून बनाए और सारे जो मठ मंदिर तोड़े गए उनको रिस्टोर करे, उनको बनवाए। वो काम नहीं किया। उन्नीस सौ इक्यानवे में प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट बनाया और बोल दिया कि जो भी ये मुगल तोड़े थे वो सब सही है, ये सब लीगलाइज हो गया। अगले साल उन्नीस सौ बानवे में मुस्लिम्स को फ़ायदा देने के लिए और हिंदुओं को आपस में बांटने के लिए, क्योंकि हिंदू लॉ के अनुसार, संविधान के अनुसार हिंदू, जैन, बौद्ध, सिख, ये हिंदू, जैन, बौद्ध और सिख ये चारों हिंदू कहलाते हैं। लेकिन उन्नीस सौ बानवे में कानून बना के सिख को भी माइनॉरिटी बना दिया, जैन को भी माइनॉरिटी बना दिया, बौद्ध को भी माइनॉरिटी बना दिया। असली मकसद था मुस्लिम्स को फ़ायदा पहुंचाना, लेकिन एक ही तीर से दो निशान साधा उन्नीस सौ बानवे में। इसको कहते हैं माइनॉरिटी कमीशन एक्ट। अगले साल उन्नीस सौ पंचानवे में वक्फ एक्ट बना दिया। मुस्लिम्स को पूरे देश की ज़मीन पर कब्जा करने के लिए एक वक्फ एक्ट बनाया उन्नीस सौ पंचानवे में। अगले फिर 2004 में माइनॉरिटी एजुकेशन एक्ट बना दिया, ये काम मनमोहन सिंह ने किया था। 2010 में fcra बनाया, इस देश गद्दारों को फंडिंग कराने के लिए, देश विरोधी एनजीओ को फंडिंग कराने के लिए, माओवादियों को, नक्सलियों को, जिहादियों को, मिशनरियों को, अलगाववादियों को, चरमपंथियों को, कट्टरपंथियों को, सफ़ेद पोस्ट नेताओं को, सबको फंडिंग कराने के लिए कानून बना 2010 में, उसको fcra कहते हैं। 2012 में राइट टू एजुकेशन के दायरे से मदरसे को बाहर निकाल दिया। जब राइट टू एजुकेशन 2009 में बना था तो मदरसे भी उसके दायरे में आते थे, 2012 में उससे उसको बाहर निकाल दिया। ऐसे ही अनेक 50 से ज़्यादा कानून हैं जो कांग्रेस ने बनाया है। कांग्रेस ने गुलामी का नाम नहीं मिटाया, गुलामी का निशान नहीं मिटाया, गुलामी की परंपरा को नहीं खत्म किया, गुलामी के रीति रिवाजों को खत्म करने के लिए कुछ नहीं किया, गुलामी की भाषा को कम करने के लिए कुछ नहीं किया, गुलामी की पुलिस व्यवस्था को नहीं बदला कांग्रेस ने, गुलामी की न्यायिक व्यवस्था को नहीं बदला कांग्रेस ने, गुलामी की शिक्षा व्यवस्था को कांग्रेस ने नहीं बदला, गुलामी की प्रशासनिक व्यवस्था को कांग्रेस ने नहीं बदला, गुलामी की टैक्स व्यवस्था को नहीं बदला, गुलामी के जितने हमारे पुराने परंपराएं चल रही थी कि गवर्नर जाएंगे तो ऐसे सैल्यूट होगा, ये जाएंगे तो ऐसे सैल्यूट होगा, ये जाएंगे तो ऐसे सैल्यूट हो जाएगा, वो कुछ नहीं बदला।
हाँ, भारत की संस्कृति को, भारत की चिकित्सा व्यवस्था को, भारत की शिक्षा व्यवस्था को, भारत की परंपरा को, भारतीय ज्ञान विज्ञान को खत्म करने के लिए एक के बाद एक के बाद एक पचास कानून बनाए। इसलिए मैं आपसे निवेदन करता हूं, एक बार वोट देने से पहले कांग्रेस के नेताओं से जरूर पूछना, एक बार वोट देने के पहले कांग्रेस के नेताओं से ये पूछना कि तुमने गुलामी का कौन सा निशान मिटाया, तुमने गुलामी के खिलाफ कितने काम किए और तुमने वेद पुराण को क्यों नहीं लागू किया? तब तो ऐतिहासिक बहुमत था। आप कांग्रेस के नेताओं से पूछिए कि आपके तो पास 1950 से लेके नेहरू जी को लगातार ऐतिहासिक बहुमत मिल रहा था, इंदिरा जी को लगातार ऐतिहासिक बहुमत मिला, राजीव गांधी को तो 404 सीट से 404 सीट मिली। इतने साल सत्ता में रहने के बाद समान शिक्षा क्यों नहीं लागू किया? समान नागरिक संहिता क्यों नहीं लागू किया? घुसपैठ के खिलाफ कठोर कानून क्यों नहीं बनाया? धर्मांतरण के खिलाफ कठोर कानून क्यों नहीं बनाया? जनसंख्या नियंत्रण, जनसंख्या विस्फोट रोकने के लिए कठोर कानून क्यों नहीं बनाया? तुमने अश्लीलता नियंत्रण के लिए कानून क्यों नहीं बनाया? तुमने नशा के खिलाफ कठोर कानून क्यों नहीं बनाया? तुमने भारत के संविधान को लागू करने के लिए क्यों नहीं बनाया? तुमने वेद पुराण को जन जन तक पहुंचाने के लिए वेद पुराण को शिक्षा व्यवस्था में शामिल क्यों नहीं किया? तुमने भगवत गीता और रामायण को एजुकेशन में क्यों नहीं डाला? तुमने सेकुलर शब्द भारत में क्यों जोड़ा? तुमने सोशलिस्ट शब्द भारत में क्यों जोड़ा? ये आप कांग्रेस वालों से पूछना, क्योंकि वैसे तो आपको मिलेंगे नहीं, लेकिन अब इलेक्शन आ रहा है तब ये कांग्रेस के नेता आपके पास आएंगे। और इस बार आप जो वोटिंग करना वो दिल लगा के मत करना, दिमाग लगा के करना। इस बार जो वोट देना वो सोच समझ के वोट देना। इस बार जो वोट देना जाति के आधार पर मत देना, भाषा के आधार पर मत देना, क्षेत्र के आधार पर मत देना। इस बार वोट देना मुद्दों के आधार पर। जो वोट मांगने आए उससे ये जरूर पूछना कि तुम नशे के खिलाफ कठोर कानून बनाओगे कि नहीं, और बनाओगे तो इसकी घोषणा करो। जो आए यहाँ पे वोट मांगने आपके दरवाजे पे, उससे पूछना कि भ्रष्टाचार के खिलाफ कठोर कानून क्यों नहीं बन रहा है। जो आपसे वोट मांगने आए उससे पूछना ये थाने दलाली के अड्डे क्यों बने हुए हैं, ये तहसील में भ्रष्टाचार इतना क्यों है, ये हवलदार पेशकार इतना देश को क्यों लूट रहे हैं, भ्रष्टाचार के खिलाफ कठोर कानून कब बनेगा, हवाला के खिलाफ कठोर कानून कब बनेगा, संपत्ति को आधार से लिंक कब किया जाएगा, घुसपैठियों को कब निकाला जाएगा, धर्मांतरण कराने वाले मिशनरियों और जिहादियों पे कठोर कार्रवाई कब होगी। ये आप पूछना। अगर आप नहीं पूछोगे तो याद रखिए, जैसे पाकिस्तान से मिट गए, अफगानिस्तान से ख़त्म हो गए, बांग्लादेश से भी ख़त्म होने के कगार पे हैं, भारत के नौ राज्यों से ख़त्म हो चुके हैं, भारत के 200 ज़िलों में ख़त्म हो चुके हैं, भारत के 300 तहसीलों में ख़त्म हो चुके हैं। देखते देखते एक दिन अपने ज़िले में भी आप ख़त्म हो जाओगे। और कश्मीर वाले तो पलायन करके दिल्ली आ गए, बंगाल वाले तो पलायन करके असम में चले गए, मणिपुर वाले पलायन करके फिर बगल के राज्यों में चले गए। आप कहाँ जाओगे, सोचना आपने। इसलिए इन वोट जीवी और नोट जीवी नेताओं से खुल के सवाल करिए।
और अगर मेरी बात से सहमत हो तो इस वीडियो को अपने सारे ग्रुप्स में डाल दीजिएगा, अपने फेसबुक पे डाल दीजिएगा, अपने व्हाट्सएप पे ज़रूर फैलाइएगा। अगर आप ट्वीट कर सकते हैं तो इसको ट्वीट भी करिएगा और अपने जान पहचान के नेताओं को कहिए कि इन बातों का जवाब दें, नहीं तो ये वोट जीवी और नोट जीवी नेता 20 साल के बाद, 25 साल के बाद आपके बच्चों को बचाने नहीं आएंगे। आज का कठोर कानून आपके बच्चों को बचाएगा। आज के अच्छे नेता जिनको आप बहुत अच्छा मानते हो, ये 25 साल के बाद आपके बच्चों को बचाने नहीं आएंगे।